असलाम अलेकुम लियर स्टुडेंट्स, आज के लेसन में हम देखेंगे कि आप अपने डुमैन नेम को अपने ब्लॉग या फिर वेबसाइट के साथ कैसे कन्फिक कर सकते हैं, इसे प्रिवस लेसन में मैंने आपको बताया था कि आप free of cost कैसे डुमैन नेम ले सकते हैं, जो क ब्लॉग ओपन करता हूं, तो मेरे ब्लॉग का जो डुमैन है, वह वर्चुल अकैदमी.blogspot.com, इसको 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 अन्फिक करने के लिए मैं द्वारत से free नम जो मेरी वेबसाइट है, वहां बजाता हूं, और यहां से sign in पर क्लिक करता हूं, sign in पर क्लिक करने वाद देखें, तो आपस complete information आ जाती है, इसकी domain ने, registration date इसकी क्या है, और इसकी expiry date क्या है, यहां देखने के बाद अपने यहां से manage freedom domain पर क्लिक करने है, manage freedom domain पर आने के बाद आप ते पास यहां पर कुछ record है, कुछ target है, और यहां पर आपने type A में कुछ IP address यहां पर add करने है, IP address add करने के लिए आप अपने blogger में जाए, blogger में जो मेरा blogger है, virtual academy के नाम से blog था, इसको में click करता हूँ, और यहां पर आपने setting में आने, setting में आने के बाद आपने basic setting है, basic setting में blog address है, और blog address में हमारा जो address था, virtual academy.blogsport.com, अब आपने यहां पर setup third party URL domain इस पर click करने है, यहां प click करने, click करने के बाद आप पस यहां पर लिखावाई view setting instructions इस पर आपने click करने, और हमने जो है तो top level domain हमने लेना, sub domain ही लेना, top level domain पर आपने click करने, और यहां पर आप पस देखे तो कुछ IP address यहां पर दिए, इन IP address को आपने copy करने, यहां से address को copy करता हूँ, select किया, control C से copy क किया, और control C से copy करने के बाद में यहां पर, इस target में से क्या करता हूँ, control भी paste कर देता हूँ, इसे बाद अपने more record पर click करने, type A है, next आपने क्या करने है कि यहां पर दुबारा भी जाता हूँ, और second one को यहां से copy करता हूँ, second copy करता हूँ, control C copy, और यहां पर जाके, control भी करके paste कर देता हूँ, फिर more record पर जोँगा दुबार से, और more record में अब यहां से copy करूँगा इसको, control C copy, और यहां पर, control V paste, फिर more record में जोँगा यहां पर, और more record में जाने के बाद मैं यहां से, इसको भी copy करूँगा, control C copy, और यहां पर जाके, इसको, control V paste, अप याद रखें, कि आपनी जो भी काम करना होता है, उसका पहले, इसकी instruction प्रलिया करें, जैसे कि यहां पर इसके instructions दी नहीं है कि आपने कैसे काम करना है तो देखें complete आपको instructions दी नहीं है कि आपने कैसे काम करना है अब यह सारी का सारा काम करने के बाद यहां पर अगर आप देखें तो यह सारा काम हो चुके अब हमने क्या करना है इसको close करने आप और ब्लगर में जाके ब्लगर की setting ने आपस जो अपने add किया हूँ और यहां पर आपने क्या करना है कि यहां पर आपने academy जो कि आपके site domain name में आपने वो यहां पर add करना है तो site domain name मैंने क्या रखा था तो मैंने नाम रखा था virtual academy for you.imber आपने यहां पर यह चीज़ टाइप करने है यह टाइप करने कि आपने इसकी जो use missing file पॉस्ट जो इसको no ही आपने रखने के बाद आप इसको save पे क्लिक करें आपके पास एक error यहां पर आएगा यहां पर किसी भी किसम का कोई error आ सकते है आप अपने क्या करना है कि आपके पास यहां पर name label और host field यहां पर दीनी है तो आपने यह जो कहता करिया है www इसको आपने select करना है Ctrl-C से copy करने और इसको आपने यहां पर more record पर क्लिक करने और more record में आपने जो यहां से type select करनी है वो आपने इसको करना है c name c name select करने के बाद name के अंदर आपने Ctrl भी करके paste कर लिने और यहां पर अगर आप देखें तो यहां पर आपको बता रहे है name और कह रहे हैं कि जितने record है यह आपने c name से copy करने name अब name के बाद यहां पर आपको यह चीज़े यह देए destination target Ctrl C copy करता हो इसको और यहां पर जाकर इसको मैं Ctrl भी करके paste कर देता हो टारगेट में more record में फिर आप क्लिक करें और यहां पर आप देखें तो आपको यहां पर name आ जाता है Ctrl C copy इस name को control भी करके paste करें और target में आप यहाँ पर क्या कर दें कि इस say को copy करें control से और इस copy यहाँ पर क्या करना है target में control भी करके paste कर दें पेस्ट करने के बाद आप यहाँ से save change पर क्लिक करने थोड़ा सा time लेगा save होने में ओके तो आपका record complete save हो चुका है हमने एक गलती किए हम ने हमने यहाँ पर जो name था उसी category हमने चैंज ने कि c name को दे और add record में हमने इसको c name दे और जो हमने काम किया है जो गलत किया हो क्या हो गया था और हमने यह चीज जो है, इसको C ने भी निया था, इस चीज को कॉपी करने है आपने, Ctrl C copy और हमने चाहँ पर जाके, इसको क्या करनीं ? Ctrl V paste और यहां पर आपने a.S report को कॉपी करने Ctrl C copy और इसको यहां पर जाके टार्गट में control भीकर के paste कर दिलें हमने choose दी किया तो scene है अब save change पर click करतो हूं में complete record save हो चुक है देख सकते हैं complete record अब पस save हो चुक है अब save होने के बाद अपनी क्या करने है कि आप अपने blog में जाए blog में जाने के बाद अपने यहां पर सेव पर क्रिक करने थोड़ा सा डायम लेगा सेव होने में कि सेव हो रहे हैं ओके तो यहां पर देखें तो आपको सेव हो चुक है तुबारा से एडिट पर जाता हूं जाने के बाद में इसको रिडिरेक्ट पर इसको चेक करता हूं और सेव करता हूं तुबारा से .ml तो आपके पस देखें तो आपके पस यह url config हो चुका है तो अब यहां से अपने url कोई url उसको config कर सकते हैं और easily config कर सकते हैं और यहां वे आपस virtual academy.blogspot.com का जो इसको आप refresh करें तो देखेगा कि यह आपको error देगा और error नहीं दिया बलके इसने भी क्या क्या है यहां पर for you.ml में convert हो चुका है, redirect हो चुका है तो यह था जी आज का lesson जिसमें हमने custom domain name लिया, custom आपने domain name लिया और उसका हमने क्या क्या है, यहां पर add config करना सीखा अपने blog के साथ तो आपके पास कहीं पर भी कोई domain name है, तो आप उसको इसी तरह से अपने config करना है, अगर आपके वापस config नहीं हो रहा तो आप जरूर वहां पर instructions पढ़ लिया करें, कि अपने domain name को कैसे config करना है, वहां पर complete details से बताया जाता है, कि अपने domain name को कैसे config करना है, कि हर एक website एक अपना तरीका होता है, तो ज्यादा तर जितनी भी website है, वो बिल्कुल same, ऐसे ही config करती है domain name को, तो आप वहां से देखें, अच्छी तरह से instructions पढ़ें, और domain name को config करना है, तो यह था जी आप क्या lesson, उमीद है कि आपको पसंद आया होगा, अब इंशाला WordPress की training में अपना बहुत सारा ख्यार लखेगा, अपनी द्वाओं में याद रखेगा, खुदा हाफिस्टा